Welcome to MKR, मेरा नाम है Mandeep. इस वीडियो में हम करने वाले हैं class 9th के सब्जेक्ट मैथ्स से चैप्टर नंबर 8 जिसका नाम है quadrilaterals. Quadrilaterals में अभी तक हमने इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन कर लिया है, एक्सरसाइज 8.1 भी कर ली है, अब एक एक्सरसाइज बची है नई NCERT बुक के अकॉर्डिंग exercise 8.2 इस वाली वीडियो में कंप्लीट उसको कर लिया जाएगा। टोटल इसमें 6 क्वेश्चन आएंगे, सारे के सारे क्वेश्चंस को डिटेल में समझा दिया जाएगा। exercise 8.2 के अलावा जो भी quadrilaterals के अदर पार्ट्स हैं, इन सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और फर्स्ट कमेंट में प्रोवाइड किए गए हैं, सभी को देख के अपना चैप्टर जल्दी से कंप्लीट आपने कर लेना है। तो exercise 8.2 की शुरुआत करते हैं नेक्स्ट पेज से। सबसे पहले हमारे सामने क्वेश्चन नंबर 1 आता है। इस क्वेश्चन को सोल्व करने से पहले मैं आपसे पूछता हूं, आपने मिड पॉइंट थ्योरम कर ली है, अगर मिड पॉइंट थ्योरम नहीं की है तो कोई भी क्वेश्चन समझ में नहीं आएगा। मिड पॉइंट थ्योरम सबसे इंपॉर्टेंट थ्योरम है class 9th के लिए, एग्जाम में भी आती है। अगर मिड पॉइंट थ्योरम करनी है तो उस पर अलग से वीडियो बनाई गई है। मिड पॉइंट थ्योरम का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, उस थ्योरम को अच्छी तरह से कर लेना, एग्जाम में आएगी। मिड पॉइंट थ्योरम समझने के बाद exercise 8.2 के जो भी क्वेश्चंस हैं ना वो भी आपको समझ में आएंगे। सो I hope आपने कर ली होगी, नहीं की है तो लिंक दिया गया है उसको कर लो। जो भी हमारा क्वेश्चन नंबर 1 है इस पर आ जाते हैं। तो यहां पर हमें दिया गया है A B C D is a quadrilateral in which P Q R and S are mid points of side A B B C C D and D A, A C is a diagonal, show that है। हमें यहां पर एक क्वाड्रिलेटरल दिया गया है ए बी सी डी, और जो भी हमारी ये साइड्स हैं, ए बी का मिड पॉइंट पी है, बी सी का मिड पॉइंट क्यू है, सी डी का मिड पॉइंट आर है, ए डी का मिड पॉइंट एस, इस तरह से हमें दिया गया है। इसके अलावा ए सी जो है वो डायगोनल भी है, तो ये डायगोनल भी यहां पर ड्रॉ कर दिया गया है। फिगर हमें दिया गया है, गिवन है, क्वेश्चन को हमने फिगर से ही समझ लिया। अब यहां पर हमें तीन चीजें फाइंड करनी है। सबसे पहले S R parallel to A C and S R half of A C E. जो भी हमारा यहां पर एस आर है ये ए सी के पैरेलल भी है और ए सी का ये आधा भी है। ये मिड पॉइंट थ्योरम से ही करना पॉसिबल हो सकता है। सो फर्स्ट वाले पार्ट में देखो, जो भी हमारी यहां पर ए डी साइड है और सी डी साइड है, इनका मिड पॉइंट एस और आर है। सबसे पहले यही हमें लिखना होगा। यहां पर मैं लिखूंगा एस एंड आर, जो भी मेरे ये दो पॉइंट हैं ये क्या है भाई, मिड पॉइंट्स हैं। तो यहां पर लिख देता हूं मैं मिड पॉइंट्स ऑफ, किसके मिड पॉइंट्स हैं भाई हमारे, देखो एस ए डी का मिड पॉइंट है, आर यहां पर सी डी का मिड पॉइंट है। तो यहां पर मैं इस तरह से लिखूंगा ए डी एंड दूसरी वाली जो साइड है वो क्या हो जाएगी मेरी सी डी। जो भी हमारा यहां पर एस और आर है ये मिड पॉइंट्स हैं ए डी और सी डी के। अगर हम इस ट्राइएंगल को कंसीडर करें, कौन से ट्राइएंगल की बात कर रहा हूं मैं, फिगर की तरफ देखो, ए सी डी वाले ट्राइएंगल को हम देखते हैं, इस वाले ट्राइएंगल को हम कंसीडर करेंगे तो यहां पर लिखता हूं मैं इन ट्राइएंगल ए सी डी, इस वाले ट्राइएंगल में हमारी जो भी एस आर है और ए सी है ये क्या हो जाएंगी, पैरेलल हो जाएंगी। भाई क्यों होंगी, क्योंकि एस और आर मिड पॉइंट है ए डी और सी डी का। तो मैं इस तरह से कह सकता हूं कि जो भी मेरी लाइन है एस आर वो पैरेलल हो जाएगी भाई किसके, ए सी के। एंड इसके साथ साथ दूसरी चीज क्या होगी, एस आर जो है ना वो हाफ हो जाएगी हमारी यहां पर ए सी के। अब यहां पर पॉइंट क्या है, किस कॉन्सेप्ट का यूज करके ये प्रूव किया जाता है, ये निकल कर आता है। देखो एस और आर मिड पॉइंट है हमारी ए डी और सी डी साइड के, ठीक है, ये मिड पॉइंट है। तो जो भी हमारा ट्राइएंगल बनता है ए सी डी, इसकी इस साइड में एस मिड पॉइंट है, इस साइड में आर मिड पॉइंट है। तो जो एस आर वाली लाइन होती है ये पैरेलल होती है हमारी इस ए सी के, एस आर और ए सी एक दूसरे के पैरेलल हो जाएंगे और एस आर ए सी का हाफ भी हो जाता है। ये कंक्लूजन हमें कौन देता है, मिड पॉइंट थ्योरम से ये कंक्लूजन निकल कर आता है, ठीक है। इसीलिए मैंने कहा था आपको कि मिड पॉइंट थ्योरम बहुत जरूरी है। मिड पॉइंट थ्योरम से हमारा एस आर ए सी के पैरेलल हो जाएगा और S R half of A C हो जाएगा। फर्स्ट वाला पार्ट मिड पॉइंट थ्योरम पता होनी चाहिए, सोल्व हो गया। बात करेंगे यहां पर सेकंड वाले पार्ट की। भाई सेकंड वाले पार्ट को सोल्व करने के लिए मैं यहां पर ट्राइएंगल ले लूंगा। जो भी यहां पर मेरी ये इक्वेशन आई है इसको मैं मान लेता हूं मेरी फर्स्ट इक्वेशन होगी। अब जो भी मेरा सेकंड वाला पार्ट है ना, इसके लिए मैं ट्राइएंगल ए बी सी का यूज करूंगा। तो ट्राइएंगल ए बी सी के लिए मैं यहां पर लिख लेता हूं इन ट्राइएंगल ए बी सी, जो भी मेरा ये ट्राइएंगल है इस वाले ट्राइएंगल में आपने ध्यान से देखना है, ए बी का मिड पॉइंट पी है और सी बी, बी सी का मिड पॉइंट हमारा क्यू है। तो मैं इस तरह से लिख सकता हूं कि पी एंड दूसरा वाला कौन सा पॉइंट है हमारा यहां पर क्यू है, ये मिड पॉइंट्स हैं। तो इस तरह से लिखेंगे मिड पॉइंट्स किसके मिड पॉइंट्स हैं भाई, कौन कौन सी साइड के हैं, ए बी और बी सी के हैं। तो इस तरह से लिख देंगे हम ए बी एंड दूसरी वाली साइड यहां पर लिख देंगे बी सी। पी और क्यू हमारे ए बी और बी सी के मिड पॉइंट्स हैं। ट्राइएंगल ए बी सी को जब हम देखते हैं, ठीक है, यहां पर ये मिड पॉइंट, यहां पर ये मिड पॉइंट, और जो भी मिड पॉइंट को ज्वाइन करने वाली लाइन होती है वो थर्ड साइड के पैरेलल होती है। यही तो हमने सीखा था किसमें भाई, मिड पॉइंट थ्योरम में। तो जो भी हमारा यहां पर पी क्यू है वो पैरेलल हो जाएगा ए सी के। तो मैं इस तरह से लिख सकता हूं कि भाई पी क्यू ये पैरेलल हो जाएगा हमारा यहां पर ए सी के। इसके साथ साथ पैरेलल होने के साथ साथ क्या होता है, पी क्यू जो होता है ना हमारा, मतलब इसके मिड पॉइंट से बनने वाली जो भी लाइन है हमारी पी क्यू के, वो थर्ड साइड ए सी का हाफ भी होती है। तो पी क्यू इक्वल्स टू में हो जाएगा हमारा वन अपॉन में टू यहां पर ए सी, ये हो जाएगी हमारी किससे भाई, इसका रीजन भी यहां पर हमें लिखना होगा by mid point theorem, simple reason यहां पर निकल कर आ जाएगा। अब यहां पर जो भी हमारी ये इक्वेशन बनी है इसे इक्वेशन नंबर टू रखेंगे, ठीक है। हमारे पास इक्वेशन नंबर वन है, इक्वेशन नंबर टू है। अगर दोनों इक्वेशन से हम कंक्लूजन निकालना चाहें तो क्या कंक्लूजन निकल कर आएगा, ध्यान से देखो। यहां पर वन बाई टू ए सी है, इसमें भी यहां पर वन बाई टू ए सी है, सेम वैल्यू है राइट हैंड साइड में। वन बाई टू ए सी के इक्वल एस आर बी है और वन बाई टू ए सी के इक्वल हमारा पी क्यू बी है, ठीक है। तो ये दोनों क्या होंगे, एक दूसरे के इक्वल होंगे ना। एस आर हमारा वन बाई टू ए सी के इक्वल, पी क्यू भी हमारा वन बाई टू ए सी के इक्वल, तो हम कंक्लूजन निकालेंगे कि एस आर और पी क्यू एक दूसरे के इक्वल हो जाएंगे। तो इस तरह से मैं लिख सकता हूं एस आर ये इक्वल हो जाएगा हमारा यहां पर पी क्यू के। कहां से हुआ है ये हमारा, by first and second equation, दोनों इक्वेशंस का यूज करके हम यहां पर ये कंक्लूजन निकाल सकते हैं, ठीक है। फर्स्ट इक्वेशन में एस आर हाफ ए सी के इक्वल है, सेकंड में पी क्यू भी हाफ ए सी के इक्वल है, तो ये दोनों एक दूसरे के इक्वल हो जाएंगे। पी क्यू इक्वल है एस आर के, यही हमें सेकंड में शो करना था, सेकंड वाला पार्ट भी कंप्लीट हुआ। इसी पेज पर थर्ड वाला पार्ट भी किया जा सकता है। सो थर्ड वाले पार्ट के लिए यहां पर मैं लाइन लगा देता हूं, ठीक है। इस तरह से मैं लाइन लगा देता हूं, इतने में ही हमारा थर्ड वाला पार्ट भी हो जाएगा। सो थर्ड वाले पार्ट के लिए हमें क्या करना होगा, एक चीज तो यहां पर देखो सिंपल सी बात है, एस आर इक्वल्स टू में पी क्यू हमारे पास है, यही चीज लिख लेते हैं। यहां पर हमारे पास एस आर इक्वल है किसके भाई, पी क्यू के। इसके अलावा एक कंक्लूजन और फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन से हमारा क्या निकाला जा सकता है कि एस आर हमारी ए सी के पैरेलल है और जो हमारी पी क्यू है वो भी ए सी के पैरेलल है, तो एस आर और पी क्यू ये एक दूसरे के पैरेलल हो जाएंगी क्योंकि दोनों ए सी के ही पैरेलल हैं, तो ये एक दूसरे के भी पैरेलल हो जाएंगी। तो मैं इस तरह से लिख सकता हूं एस आर पैरेलल हो जाएगी हमारी भाई पी क्यू वाली लाइन के। अगर कोई भी हमारी लाइन कॉमन लाइन के पैरेलल है, जैसे एस आर ए सी के पैरेलल है और पी क्यू भी ए सी के पैरेलल है, तो आपस में ये दोनों एक दूसरे के पैरेलल होती हैं। सिंपल सा ये कंक्लूजन यहां पर हमने निकाला है। अब यहां पर आप फिगर देखो, हमारे पास एस आर वाली लाइन है और पी क्यू वाली लाइन है। ये क्या है भाई, इस क्वाड्रिलेटरल की अपोजिट साइड है। क्वाड्रिलेटरल की अपोजिट साइड एक दूसरे के इक्वल भी आ गई हैं और पैरेलल भी आ गई हैं, तो हम ये कंक्लूजन निकाल सकते हैं किसी भी क्वाड्रिलेटरल की अपोजिट साइड एक दूसरे के इक्वल भी हैं पैरेलल भी हैं, तो वो हमारा एक पैरेललोग्राम होता है। मैं इस तरह से यहां पर लिख सकता हूं opposite sides are equal and parallel, जो भी अपोजिट साइड्स हैं वो इक्वल भी हैं और पैरेलल भी हैं, therefore P Q R S is parallelogram. तो जो भी हमारा यहां पर पी क्यू आर एस है ये हो जाता है एक पैरेललोग्राम। थर्ड वाले पार्ट में हमें यही करना था। क्वेश्चन नंबर वन के फर्स्ट वाले पार्ट को, सेकंड वाले पार्ट को और थर्ड वाले पार्ट को हमने सोल्व कर लिया। क्वेश्चन नंबर वन हुआ कंप्लीट। अब क्वेश्चन नंबर टू करना है तो उसके लिए मूव करना है नेक्स्ट पेज पर। आगे बढ़ने से पहले class 9th के मैथ एंड साइंस में तुम्हें जीनियस बनना है तो उसके लिए बनाया है ये जीनियस कोर्स। इसमें दोनों सब्जेक्ट मैथ एंड साइंस का नई NCERT पैटर्न के अकॉर्डिंग पूरा सिलेबस कवर कराया गया है। इसके साथ ही मैथ एंड साइंस के हर एक चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी कराए गए हैं। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में जरूर आएंगे और प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर है ना वो भी करा दिए गए हैं। class 9th के मैथ एंड साइंस में अगर तुम 90 से ज्यादा स्कोर करना चाहते हो तो गूगल प्ले स्टोर पे जाओ, Green Board Android App डाउनलोड करो और इस कोर्स को अभी परचेज कर लो, क्योंकि अभी ये आपको सिर्फ 800 रुपए में मिल जाएगा। अगर आपने देरी की तो इसका प्राइस, ओरिजिनल जो प्राइस है वो 1200 है। बाद में अगर आप इसको खरीदोगे तो 400 रुपए ज्यादा आपको देने पड़ेंगे। अभी ये 800 में मिल जाएगा और ये फीस जो है ये एक महीने की नहीं है, ये फीस है पूरे साल की, जब तक आपके एग्जाम नहीं हो जाते, जब तक ये कोर्स आपके पास ऐसा का ऐसा रहेगा। क्वेश्चन नंबर 2 हमारे सामने आ गया है। इसमें हमें दिया गया है A B C D is a rhombus and P Q R and S are the mid points of side A B B C C D and D A respectively. Show that the quadrilateral P Q R S is a rectangle. Figure हमें नहीं दिया गया है, खुद से हमें ड्रॉ करना पड़ेगा। तो सबसे पहले ड्रॉ कर लेंगे ए बी सी डी हमारा एक रोम्बस, हमें इस तरह से ड्रॉ कर लेना है। इसका नामकरण नेमिंग कर देते हैं ए बी सी डी, ये हमारा हो गया एक रोम्बस। इसके अलावा जो हमारी A B B C C D और डी ए हैं, इन पर mid points P Q R और एस हैं। तो यहां पर हमारा पी पॉइंट हो जाएगा, ये क्यू पॉइंट, ये आर पॉइंट और ये एस पॉइंट। ये पी क्यू आर एस सभी मिड पॉइंट्स हैं रोम्बस की साइड्स के। इसके बाद हमें कहता है कि जो भी पी क्यू आर एस है उसको हमें एक रेक्टेंगल पी क्यू आर एस जो है शो करना है कि ये एक रेक्टेंगल है। इसके अलावा हम क्या करें, अपनी तरफ से भी कुछ चीजें ऐड करनी पड़ेंगी। तो मैं क्या करता हूं भाई, ए से सी को और बी से डी को जो रोम्बस है उसके डायगोनल्स भी यहां पर ड्रॉ कर देता हूं। सो ए से मैं सी को ज्वाइन कर दिया और बी से मैंने यहां पर डी को भी ज्वाइन कर दिया। सिंपल काम मेरा कंप्लीट हो गया। अब जो चीज करने वाले हैं उन चीजों के बारे में ध्यान से देखना। सबसे पहले मैं ट्राइएंगल लूंगा। कौन सा ट्राइएंगल? ए बी सी वाला ट्राइएंगल को पहले कंसीडर करते हैं, ठीक है। इस वाले ट्राइएंगल को ध्यान से आपने देखना है। तो यहां पर मैं लिख लेता हूं सबसे पहले in triangle A B C, A B C वाले ट्राइएंगल में हमारे पास क्या-क्या चीजें हैं। देखो ये है ए बी सी ट्राइएंगल, इसकी जो साइड है हमारी ए बी, इसका मिड पॉइंट है पी, और बी सी जो है इसका मिड पॉइंट है क्यू। यही चीज हम लिख देते हैं यहां पर, जो भी हमारा यहां पर पी एंड क्यू है, ठीक है, P and Q mid points हैं, ये कौन सी साइड के वो हमें बताना होगा। ये मिड पॉइंट्स हैं हमारी किस कौन सी, ए बी, और दूसरी वाली साइड कौन सी है हमारी ए सी के। ये लाइन इस तरह से हमें लिख लेनी है, P and Q mid points of A B and A C. इस तरह से लिखने के बाद अब हमें यहाँ पर जो भी ट्राइएंगल देख रहे हैं हम ए बी सी ट्राइएंगल, इसका मिड पॉइंट ए बी का मिड पॉइंट पी और बी सी का मिड पॉइंट क्यू है। तो जब हम पी क्यू को लाइन ज्वाइन करेंगे मिड पॉइंट थ्योरम के अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा, पी क्यू और ए सी वाली जो हमारी लाइंस हैं ये एक दूसरे के पैरेलल हो जाएँगी और पी क्यू ए सी का हाफ भी हो जाएगा। ठीक है, मैं ये कंक्लूजन निकाल सकता हूं कि जो भी मेरी यहां पर पी क्यू है वो पैरेलल हो जाएगी किसके, ए सी के। इसके साथ साथ जो पी क्यू है वो हाफ हो जाएगी कौन सी लाइन के, ए सी के। ठीक है, ये कंक्लूजन कहां से निकाला भाई, मैंने आपको बताया था mid point theorem. Mid point theorem देखना बहुत जरूरी है। मिड पॉइंट थ्योरम से हमने ये पहला कंक्लूजन निकाल लिया है, तो इसे इक्वेशन नंबर वन हम रख देंगे। बिल्कुल इसी तरह से अगर मैं ट्राइएंगल ले लेता हूं ए सी डी वाला ट्राइएंगल, तो उसके लिए यहां पर लिख लेता हूं इन ट्राइएंगल, दूसरे वाला लिया है मैंने A C D triangle. A C D triangle की जो हमारी यहां पर साइड्स हैं कौन कौन सी भाई, ए डी का मिड पॉइंट एस है और सी डी का मिड पॉइंट आर है। तो मुझे क्या करना होगा, आर एंड एस जो हमारे यहां पर हैं, ठीक है, R and S are mid point, ये मिड पॉइंट्स हैं, कौन सी वाली साइड के हैं ये भी हमें बताना होगा। अभी लिखते हैं जो भी हमारा आर है और एस है, आर हमारा सी डी और ए डी हमारा एस जो है वो ए डी का होगा। तो यहां पर इस तरह से लिखेंगे ऑफ सी डी एंड दूसरी वाली हमारी साइड आ जाएगी ए डी। इस तरह से हमने लिखा, जो भी हमारे आर एंड एस हैं वो मिड पॉइंट हैं सी डी और ए डी के, सिंपल सा पॉइंट हो गया। तो यहां पर जो हमारा ए सी डी ट्राइएंगल है इसमें हमारा एस आर जो भी बनेगा ना वो ए सी के क्या हो जाएगा भाई, पैरेलल हो जाएगा और उसका हाफ भी हो जाएगा। मैं ये लिख सकता हूं कि भाई आर एस ये पैरेलल हो जाएगा हमारा ए सी के, और इसके अलावा जो हमारा आर एस है वो हमारा हाफ ऑफ ए सी भी हो जाएगा। ये भी किससे होगा भाई, मिड पॉइंट थ्योरम का ही यहां पर यूज किया गया है। रीजन यहां पर हमने लिख दिया है मिड पॉइंट थ्योरम। तो ये हो गया हमारा कंक्लूजन नंबर सेकंड या फिर इक्वेशन नंबर फर्स्ट हो गई, सेकंड हो गई, हमारी दो इक्वेशन हो गई हैं। जो भी हमारी ये दो इक्वेशन है इनसे कंक्लूजन क्या निकलता है, जो हमारी पी क्यू है वो ए सी के पैरेलल है और आर एस है वो भी हमारी ए सी के ही पैरेलल है। कॉमन यहां पर ए सी आता है दोनों में, तो मैं ये कह सकता हूं कि पी क्यू और आर एस ये भी एक दूसरे के पैरेलल हो जाएंगी। सिंपल सा कंक्लूजन यहां पर आ जाएगा, पी क्यू इक्वल हो जाएगी हमारी यहां पर, सॉरी पैरेलल रखेंगे, पैरेलल हो जाएगी हमारी यहां पर आर एस के। पैरेलल तो हो गई, अगर ये इक्वल भी हो जाए तो हम पैरेललोग्राम तो इसको प्रूव कर सकते हैं। अब यहां पर देखो नेक्स्ट जो हमारे पास है हाफ ए सी के इक्वल पी क्यू है और हाफ ए सी के ही इक्वल हमारे पास आर एस आता है। हमारे पास इस साइड में कॉमन चीज आती है, हाफ ए सी यहां पर भी है और यहां पर भी है, तो इस तरफ वाली जो चीजें हैं वो भी एक दूसरे के इक्वल होंगी। तो मैं इस तरह से लिख सकता हूं कि भाई पी क्यू ये इक्वल हो जाएगा मेरा आर एस के। कहां से हमें मिला है ये, By equation first and second, जो भी हमारी फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन है उससे हमने ये कंक्लूजन निकाल लिया है। अब फिगर की तरफ देखो, पी क्यू और आर एस की बात हमें देखनी है। तो देखो पी क्यू वाली जो साइड है और आर एस वाली जो साइड है वो इस जो भी हमारा क्वाड्रिलेटरल अंदर की तरफ बनता है उसके अपोजिट साइड है। अपोजिट साइड एक दूसरे के इक्वल भी आती हैं और पैरेलल भी आती हैं। तो हम क्या कंक्लूजन निकालेंगे कि पी क्यू आर एस हमारा एक पैरेललोग्राम बन जाता है। अपोजिट साइड पैरेलल भी हैं और इक्वल भी हैं। तो मैं यहां पर इस तरह से लिख सकता हूं, therefore P Q R S is a parallelogram. हमें पी क्यू आर एस को पैरेललोग्राम तो बना दिया है, लेकिन हमें रेक्टेंगल तक लेकर जाना है। रेक्टेंगल और पैरेललोग्राम में अंतर क्या होता है कि भाई रेक्टेंगल का यहां पर जो एंगल है ना वो 90 डिग्री का बनता है। अब अगर ये एंगल हम एक प्रूव कर दे कि 90 का है तो बिल्कुल इजीली हमारा ये जो है ना पी क्यू आर एस ये रेक्टेंगल प्रूव हो जाएगा। उसके लिए हमें क्या करना होगा, जो भी हमारे ए सी और बी डी डायगोनल्स हैं, मान लेते हैं ये एक दूसरे को ओ पॉइंट पर कट करते हैं, और जो भी हमारी यहां पर ये लाइन है एस आर, इसको ये डायगोनल इस वाले पॉइंट पर कुछ भी मान सकते हैं, मान लो ये इसको एम पर, और इसी तरह से जो हमारा ये ए सी डायगोनल है ये एस पी को इस वाले पॉइंट पर यहां पर एन रख देते हैं, इन पर ये बाइसेक्ट करता है, जहां पर भी ये एक दूसरे को काटते हैं यहां पर एम पॉइंट हो जाएगा, यहां पर एन पॉइंट हो जाएगा। अब हम जो क्वाड्रिलेटरल लेने वाले हैं वो हो जाएगा हमारा ओ एम एस एन, इस क्वाड्रिलेटरल को हमें देखना है, ठीक है। इसमें हमारे पास जो ये एंगल है इसको एंगल नंबर वन बोलेंगे, और जो यहां पर एंगल बनता है इसको एंगल नंबर टू बोलेंगे, ठीक है। सिंपल चीज हो गई ना हमारी। तो यहां पर मैं लिखता हूं इन quadrilateral O M S N, ये मुझे क्वाड्रिलेटरल मैंने ले लिया है, ठीक है। ओ एम एस एन में जो भी हमारा एंगल वन है और एंगल टू है, ये क्या है भाई, मतलब हमारा ये वाला जो फिगर बना है, जो हमारी ये वाली साइड है एस आर और ये वाली हमारी ए सी, ये क्या है, एक दूसरे के पैरेलल हैं। तो यहां पर ओ एम एस एन हमारा क्या बनेगा, एक पैरेललोग्राम बनेगा। और पैरेललोग्राम के जो भी एंगल्स है ना उनको हमें देखना है। पैरेललोग्राम का हमारा एंगल नंबर वन है और पैरेललोग्राम का हमारा एंगल नंबर टू है, वो एक दूसरे के इक्वल होंगे। तो रीजन लिखेंगे अपोजिट एंगल्स ऑफ पैरेललोग्राम, जो भी पैरेललोग्राम होते हैं उनके अपोजिट एंगल्स एक दूसरे के इक्वल होते हैं। अब मुझे बताओ, मैंने आपको जो इंट्रोडक्शन वीडियो बताई थी उसमें क्या बताया था कि अगर हमारा कोई भी ए बी सी डी कोई भी रोम्बस होता है उसके डायगोनल्स एक दूसरे को कहां पर बाइसेक्ट करते हैं, परपेंडिकुलरली बाइसेक्ट करते हैं, यानी कि जो एंगल नंबर टू है वो हमारा 90 डिग्री का होगा। तो एंगल वन इक्वल्स टू में हमारा एंगल टू की जगह पर वैल्यू मैं पुट कर सकता हूं 90, और एंगल वन हमारा कितना है भाई, एंगल वन हमारा यहां पर पी क्यू आर एस जो हमारा पैरेललोग्राम है उसका एक एंगल होता है। अगर हमारा एंगल 190 डिग्री का आ गया है तो मैं कह सकता हूं कि therefore P Q R S is a रेक्टेंगल। किसी भी पैरेललोग्राम का कोई एक एंगल अगर 90 डिग्री का आ जाता है, जैसे इसका यहाँ पर ये एंगल 90 डिग्री का आ गया है, तो वो हमारा हमेशा रेक्टेंगल ही होता है। सिंपल सा पॉइंट यहाँ पर ये हो जाता है। जो भी हमारा क्वाड्रिलेटरल है पी क्यू आर एस, इसकी अपोजिट साइड एक दूसरे के पैरेलल भी हैं, इक्वल भी हैं, तो ये पैरेललोग्राम प्रूव हो गया है। पैरेललोग्राम के बाद हमने इसका कोई भी एक एंगल 90 डिग्री का प्रूव कर दिया तो ये हमारा बन जाता है एक रेक्टेंगल। क्वेश्चन नंबर 2 कंप्लीट हुआ। क्वेश्चन नंबर 3 करना है तो उसके लिए मूव करते हैं नेक्स्ट पेज पर। क्वेश्चन नंबर 3 की शुरुआत करेंगे। डायग्राम हमें खुद से बनाना है। क्वेश्चन में हमें कहता है A B C D is a rectangle and P Q R and S are mid point of side A B B C C D and D A respectively. Show that quadrilateral P Q R S is a rhombus. कुछ सिमिलर सा ही क्वेश्चन है, बस कंडीशन अलग दी गई है। यहां पर हमारे पास जो भी फिगर है, सबसे पहले तो फिगर में हमें क्या करना है भाई, ए बी सी डी हमें यहां पर क्या बना लेना है, एक रेक्टेंगल बना लेना है। ठीक है, ये हमारा एक रेक्टेंगल हो गया ए बी सी डी। इसके जो मिड पॉइंट्स हैं वो हो जाते हैं हमारे यहां पर, ये पॉइंट हो गया पी, ये हो गया क्यू, इसके बाद यहां पर आर और यहां पर ऐसा हमारे आ जाते हैं। हमें शो करना है कि पी क्यू आर एस एक रोम्बस हो जाएगा। कैसे शो किया जाएगा, आसान सा तरीका रहेगा उसके लिए, लेकिन उससे पहले हमें क्या करना होगा, जो भी हमारा A B C D rectangle है उसके डायगोनल्स हमें ज्वाइन कर देने हैं। तो मैं ए से सी को इस तरह से सीधी लाइन में ज्वाइन कर दूंगा। ठीक है, ए से सी को ज्वाइन कर दूंगा और यहाँ पर डी से बी को भी सीधी लाइन में ज्वाइन कर दिया जाएगा। अब हम ट्राइंगल्स लेंगे। कौन सा ट्राइंगल लेना है हमें, उसी तरह से करेंगे जैसे पिछले वाले क्वेश्चन को सोल्व किया था। पहले मैं ट्राइंगल ले लेता हूं यहां पर ए बी सी ट्राइंगल, तो उसमें मैं इस तरह से लिख देता हूं। सबसे पहले मेरा आ जाएगा in triangle A B C. जो भी हमारा ए बी सी ट्राइंगल है उसको ध्यान से आपने देखना है। ए बी सी वाले में हमारे पास मिड पॉइंट्स कौन से हैं, ए बी का मिड पॉइंट पी है और बी सी का मिड पॉइंट हमारे पास क्यू है। इसी चीज को लिखेंगे। हमारे पास मिड पॉइंट क्या है, पी है, एंड दूसरे वाला मिड पॉइंट हमारे पास क्यू है। मैं कैसे लिखूंगा, P and Q are mid points, ये हमारे मिड पॉइंट्स हैं। कौन सी साइड के पॉइंट्स हैं ये भी हमें बताना होगा। Mid points of A B, उसके बाद दूसरी वाली साइड कौन सी है हमारी, एंड बी सी, ये हमारे मिड पॉइंट्स हैं ट्राइंगल ए बी सी की, ए बी और बी सी साइड के पी और क्यू। अब अगर जो मिड पॉइंट है इनको हम ज्वाइन करेंगे तो ट्राइंगल की जो थर्ड साइड हमारी ए सी है उसके ये पैरेलल हो जाएगी। तो कंक्लूजन क्या निकलेगा कि जो भी हमारी लाइन पी क्यू है वो किसके पैरेलल हो जाएगी भाई, ये पी क्यू है और ट्राइंगल की हमारी साइड यहां पर ए सी है। पी क्यू पैरेलल टू हो जाएगी हमारी ए सी, मिड पॉइंट थ्योरम से हो जाता है ये। इसके साथ साथ जो हमारा पी क्यू है वो हाफ ऑफ ए सी भी हो जाएगा। बहुत सिंपल सा पॉइंट है, रीजन इसका लिख देना है, मिड पॉइंट थ्योरम का यूज करके हम ये कर सकते हैं। बिल्कुल इसी तरह से आप क्या कर सकते हो, ट्राइएंगल ए डी सी को ले लो अब की बार, तो मैं यहां पर लिख लेता हूं इन ट्राइएंगल, दूसरे वाला कौन सा है मेरा, ए डी सी ट्राइएंगल है, और ए डी सी ट्राइएंगल में मेरे पास ए डी का जो मिड पॉइंट है वो एस है और सी डी का मिड पॉइंट आर है। तो मैं इस तरह से लिख सकता हूं यहां पर एस एंड आर जो है ना मेरे वो मिड पॉइंट्स हैं, तो यहां पर लिखा जाएगा मिड पॉइंट्स और कौन कौन सी साइड के मिड पॉइंट्स हैं ये भी हमें बताना होगा। कौन कौन सी साइड के हैं भाई, एस और आर है, तो ये ए डी और सी डी के मिड पॉइंट्स हैं। तो इस तरह से यहां पर लिख दिया जाएगा ए डी एंड यहां पर आ जाएगा हमारा सी डी, जो भी हमने यहां पर इक्वेशन बनाई थी इसको तो हम फर्स्ट इक्वेशन ही बोल देंगे। इसके बाद यहां से हमारा ए डी सी वाले से एस और आर हमारे मिड पॉइंट्स हैं, इनको अगर हम सीधी लाइन में ज्वाइन करेंगे तो ये पैरेलल किसके हो जाएंगे भाई, एस सी के हो जाएंगे। तो मैं इस तरह से लिखूंगा एस आर ये पैरेलल हो जाएगा हमारा यहाँ पर ए सी के, और इसके साथ साथ जो हमारा एस आर है वो हाफ ऑफ ए सी भी हो जाएगा, ए सी का आधा हो जाता है। ये भी हम कहां से फाइंड करते हैं, मिड पॉइंट थ्योरम का यूज करके। रीजन इन दोनों का यहां पर हमने लिख दिया है, ये हो जाएगा हमारा इक्वेशन नंबर सेकंड। अब देखो एक सिंपल सी बात देखो, पी क्यू हमारी ए सी के पैरेलल है और एस आर भी हमारी ए सी के पैरेलल है, तो हम ये कह सकते हैं ना कि भाई पी क्यू और एस आर ये भी एक दूसरे के पैरेलल होंगी, क्योंकि दोनों के इस साइड में ए सी आया है तो ये एक दूसरे के भी पैरेलल हो जाएंगी। तो कंक्लूजन यहां पर निकलेगा पी क्यू पैरेलल हो जाएगी हमारी यहां पर एस आर के। इसके साथ साथ देखो इसमें इधर हाफ ए सी आता है, इसमें भी हाफ ए सी हमारे पास आता है, हाफ ए सी के इक्वल पी क्यू भी है और एस आर भी है, दोनों में कॉमन हाफ ए सी है, तो ये एक दूसरे के इक्वल हमारे हो जाएंगे। मैं ये भी कह सकता हूं कि भाई पी क्यू इक्वल्स टू में एस आर यहां पर मेरा हो जाएगा। अगर किसी भी क्वाड्रिलेटरल की अपोजिट साइड, यहां पर देखो पी क्यू और एस आर हमारी पैरेलल हैं और ये जो क्वाड्रिलेटरल हमारा है पी क्यू आर एस इसकी अपोजिट साइड भी है। देखो पी क्यू है और एस आर है, ये अपोजिट साइड भी हैं और ये पैरेलल भी हैं और ये इक्वल भी हैं। तो इनसे क्या कंक्लूजन निकाला जा सकता है? सबसे पहले ये पॉइंट हमें कहां से मिला है, by equation first and second. Reason हमें बताते हुए चलना है। अगर हमारी अपोजिट साइड पैरेलल और इक्वल आ गई है तो मैं कह सकता हूं देयरफॉर पी क्यू आर एस जो भी हमारा यहां पर क्वाड्रिलेटरल है इज आ पैरेललोग्राम, ये हमारा एक पैरेललोग्राम हो जाता है। भाई पैरेललोग्राम तो हो गया है, हमें क्या करना है, रोम्बस प्रूव करना है, रोम्बस बताना है इसको। तो रोम्बस के लिए क्या होता है, जो पैरेललोग्राम होता है उसकी अपोजिट साइड इक्वल होती है और पैरेलल भी होती हैं। रोम्बस में क्या होता है, रोम्बस में जो अपोजिट मतलब जो साथ वाली साइड है ना, जैसे पी क्यू और यहां पर आर क्यू आर है, ये इक्वल होनी चाहिए रोम्बस के लिए, ठीक है, बराबर मतलब पड़ोस वाली जो साइड्स हैं, एडजेसेंट जो साइड्स हैं वो इक्वल आनी चाहिए। तो उसके लिए यहां पर मैं ट्राइएंगल लूंगा, कौन सा लूंगा भाई मैं, ट्राइएंगल बी डी सी ट्राइएंगल को ले लेता हूं मैं, तो यहां पर लिखता हूं मैं इन ट्राइएंगल कौन सा वाला लिया है मैंने, B D C. B D C वाले ट्राइएंगल में आप ध्यान से देखो हमारी साइड यहां पर क्या है, बी सी है और सी डी है, इनके मिड पॉइंट्स क्यू और आर हैं। तो मैं इस तरह से लिखूंगा यहां पर क्यू एंड आर, जो भी हमारे मिड पॉइंट्स हैं उनके बारे में लिखना है। Q and R are mid points of कौन कौन सी साइड्स के हैं। देखो क्यू हमारा बी सी का है और आर हमारा सी डी का है, तो इस तरह से यहां पर लिखा जाएगा बी सी एंड दूसरी वाली साइड कौन सी हो जाएगी हमारी सी डी। बिल्कुल सिंपल है, ट्राइएंगल बी डी सी में क्यू और आर हमारे मिड पॉइंट हैं बी सी और सी डी के। अगर इन दोनों मिड पॉइंट्स को हम क्यू आर को ज्वाइन करते हैं तो वो किसके इक्वल हो जाता है हमारा बी डी के इक्वल हो जाता है। तो मैं इस तरह से लिख सकता हूं कि भाई क्यू आर जो है ये पैरेलल हो जाएगा हमारा किसके, बी डी के, ठीक है, बी डी आएगा यहां पर, बी डी के ये पैरेलल हो जाएगा और इसके साथ साथ जो हमारा क्यू आर है वो इसका हाफ भी हो जाएगा। किसका भाई, बी डी का हाफ यहां पर हो जाएगा। कहां से निकलेगा हमारा ये कंक्लूजन, मिड पॉइंट थ्योरम का यूज करके। रीजन में यहां पर हमें लिख देना है मिड पॉइंट थ्योरम। सिंपल सी बात यहां से हमारी निकल कर आ गई। अब हमें शुरुआत में ही क्या दिया गया था कि ए बी सी डी हमारा एक रेक्टेंगल है। ये हमारा अगर एक रेक्टेंगल है तो रेक्टेंगल की एक प्रॉपर्टी आपको पता होगी कि जो भी रेक्टेंगल के डायगोनल हमारे होते हैं, डायगोनल ए सी है और डायगोनल हमारा यहां पर बी डी है, जो भी रेक्टेंगल के डायगोनल्स होते हैं वो एक दूसरे के इक्वल होते हैं। जो भी चैप्टर का इंट्रोडक्शन है उसमें मैंने आपको ये चीज बता दी थी। अगर ये दोनों एक दूसरे के इक्वल हैं तो जहां पर भी बी डी है उसकी जगह पर मैं क्या पुट कर सकता हूं भाई, ए सी पुट कर सकता हूं ना। तो कर सकते हैं यहां पर हमारा क्यू आर पैरेलल, मतलब क्यू आर जो है वो पैरेलल तो बी डी के ही रहेगा, पैरेलल में चेंज नहीं किया जा सकता है, लेकिन यहां पर हमारा क्यू आर जो है ना वो इक्वल हो जाएगा वन अपॉन में टू बी डी की जगह पर मैं क्या रख सकता हूं भाई, ए सी रख सकता हूं ना, तो यहां पर ए सी आ जाएगा। अब यहां से आप कंक्लूजन क्या निकालोगे, ये हमारी हो जाएगी इक्वेशन नंबर थर्ड। जो भी हमारी यहां पर अभी तक हमने कौन सी साइड देखनी है, पी क्यू साइड देखनी है और क्यू आर साइड देखनी है। तो आप यहां पर देखो जो फर्स्ट वाली इक्वेशन है उसमें ए सी का हाफ पी क्यू है और जो हमारी थर्ड इक्वेशन है इसमें ए सी का हाफ क्यू आर है। तो मैं क्या कह सकता हूं कि भाई जो भी ए सी का हाफ है, हाफ ऑफ ए सी यहां पर क्यू आर है, हाफ ऑफ ए सी यहां पर पी क्यू है, तो मैं ये कह सकता हूं कि जो भी मेरी लाइन है पी क्यू वो इक्वल हो जाएगी मेरी क्यू आर के। आप क्या यहां से कंक्लूजन निकालोगे, पी क्यू और क्यू आर, पी क्यू और क्यू आर एक दूसरे के इक्वल हो गई हैं और जो हमारी पी क्यू है वो ऐसा आर के भी इक्वल है। साथ वाली साइड मतलब पी क्यू क्यू आर के इक्वल है और पी क्यू हमारी एस आर के भी इक्वल है। तो मैं ये कह सकता हूं therefore P Q R S is a rhombus. ये हमारा हो जाता है यहां पर रोम्बस, क्योंकि इसमें जो एडजेसेंट साइड्स हैं वो एक दूसरे के इक्वल आ गई हैं। पी क्यू आर एस हमारा पैरेललोग्राम तो था ही, पैरेललोग्राम के साथ साथ अगर एडजेसेंट साइड्स इक्वल आ जाएं तो वो हमारा रोम्बस हो जाता है। क्वेश्चन नंबर थ्री कंप्लीट हुआ। क्वेश्चन नंबर फोर करना है तो उसके लिए मूव करेंगे नेक्स्ट पेज पर। क्वेश्चन नंबर फोर हमारे सामने आ जाता है। इसमें दिया गया है A B C D is a trapezium in which A B parallel to D C, B D is a diagonal and E is the mid point of A D. A line is drawn through E parallel to A B intersecting B C at F. Show that F is the mid point of B C. हमें क्वेश्चन में यहां पर फिगर गिवन है, तो ए बी सी डी ये हमारा एक ट्रपेजियम हमें दिया गया है। इस ट्रपेजियम की A B parallel to D C, जो साइड ए बी और डी सी ये एक दूसरे के पैरेलल दी गई हैं। जो भी हमारी यहां पर लाइन है, मतलब सबसे पहले तो डायगोनल बी डी की बात की गई है, बी से डी को ज्वाइन कर दिया गया है, डायगोनल बन गया। इसके बाद जो हमारी ए डी साइड है उसका मिड पॉइंट ई हमें दिया गया है और यहां ई वाले से, ई वाले पॉइंट से एक पैरेलल लाइन ड्रॉ की जाती है ए बी के, जो बी सी लाइन को एफ पॉइंट पर इंटरसेक्ट करती है। हमें शो करना है कि F is the mid point of B C, B C वाले का एफ मिड पॉइंट है। कन्वर्स ऑफ बीपीटी थ्योरम का यहां पर यूज किया जाएगा। ये अलग से थ्योरम है, सॉरी बीपीटी नहीं, mid point theorem, converse of mid point theorem का यहां पर यूज किया जाएगा। सबसे पहले मैं क्या करता हूं, ट्राइएंगल ए बी डी को ले लेता हूं। तो जो भी ट्राइएंगल है उसके बारे में लिखता हूं। इन ट्राइएंगल कौन से वाला कहा है मैंने, ए बी डी ट्राइएंगल मैंने कहा है। ट्राइएंगल ए बी डी में जो भी हमारा पॉइंट है ए डी साइड का मिड पॉइंट है ई, तो इस तरह से लिखा जा सकता है E is the mid point of A D। जो भी हमारी ए डी लाइन है उसका मिड पॉइंट ई हमें दिया गया है। तो जो भी लाइन हम ई से, मतलब इस वाले ट्राइएंगल को देखना है हमें सिर्फ, ठीक है, जो भी लाइन हम ई से ए बी के पैरेलल ड्रॉ करेंगे वो थर्ड वाली जो साइड है उसको क्या करती है भाई, बाइसेक्ट करती है। उसको बाइसेक्ट करने का मतलब है यहां पर इस, इस लाइन बी डी का मिड पॉइंट होगा। इस पॉइंट का हमने कोई भी नाम नहीं रखा है, जी पॉइंट इसका नाम रख देते हैं। तो यहां से कंक्लूजन क्या निकलेगा, E is the mid point of A D, A D का मिड पॉइंट ई है। इसके अलावा हमारा ई एफ और ए बी पैरेलल हैं, तो हमारा ई जी और ए बी भी एक दूसरे के पैरेलल होंगे। मैं इस तरह से लिख सकता हूं कि भाई ई जी ये हमारा पैरेलल हो जाएगा किसके भाई, ए बी के, ये हमें दिया गया है, ठीक है, ये हमें गिवन है। तो इन दो पॉइंट्स का यूज करके E is the mid point of AD और E G parallel to A B। देखो यहां पर हमें क्या कहा गया है, ई से जो भी हम लाइन ड्रॉ करते हैं वो पैरेलल है ए बी के, तो ये लाइन हमने ड्रॉ की है, ये पैरेलल है, इट मींस ई जी और ए बी एक दूसरे के पैरेलल हो जाती है। अब इन दोनों पॉइंट से हम क्या कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि जो भी हमारा जी है, G is the mid point ऑफ कौन सी वाली का मिड पॉइंट होगा, देखो ये वाली हमारी है बी डी वाली है, तो इसका मिड पॉइंट ये हो जाएगा। ये हुआ कैसे है भाई, जो भी हमारी मिड पॉइंट थ्योरम है उसका कन्वर्स किया जाता है, ठीक है। तो ये रीजन में लिखा जाएगा converse of mid point theorem का यहां पर यूज करके हमने ये प्रूव कर दिया, ये शो कर दिया है कि जी हमारी इस वाली साइड बी डी का मिड पॉइंट है, ठीक है। ये हो गया है हमारा गाइस इक्वेशन नंबर वन हम इसको कहेंगे। इसके बाद अगर मैं ट्राइएंगल ले लेता हूं, बी सी डी ट्राइएंगल मैंने लिया है, तो उसके लिए यहां पर लिख देता हूं। सबसे पहले यहां पर आ जाएगा इन ट्राइएंगल, मैंने कौन सा लिया है, बी सी डी ट्राइएंगल लिया है। बी सी डी ट्राइएंगल में देखो ये वाला जो ट्राइएंगल है इसकी हमारी फर्स्ट साइड हम बी डी ले लेते हैं। जो भी हमारी ये बी डी वाली साइड है इसका मिड पॉइंट है जी, ठीक है। बी डी का mid point G first equation में हमें दिया गया है, इसी को यहां पर लिख देंगे G is the mid point of B D, ठीक है। ये हमारा जी पॉइंट है, ये बी डी का मिड पॉइंट है। फर्स्ट वाले से हमने ये कंक्लूजन निकाल लिया है। इसके अलावा एक बात आपको पता होनी चाहिए कि हमारी ई एफ ए बी के पैरेलल है, तो जो पार्ट होगा हमारी इस लाइन का जी एफ वो हमारा ए बी के पैरेलल हो जाएगा। तो हम ये भी कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि भाई जी एफ जो है ये हमारा पैरेलल किसके हो जाएगा, ए बी के, ठीक है। और ए बी हमारी किसके पैरेलल है, देखो ए बी और डी सी एक दूसरे के पैरेलल हैं। अगर हमारा जी एफ ए बी के पैरेलल है तो जी एफ हमारा डी सी के भी पैरेलल हो जाएगा। तो यहां पर हम जी एफ पैरेलल करेंगे किसके भाई, डी सी के पैरेलल करेंगे। इसका रीजन यहां पर आ जाएगा गिवन ये हमें दिया गया है। अब यहां से ट्राइएंगल को देखो, जो भी हमारा ये ट्राइएंगल है, ट्राइएंगल की एक साइड के मिड पॉइंट से ट्राइएंगल लाइन ड्रॉ की जाती है दूसरी साइड के पैरेलल। जी पॉइंट से हमने ये लाइन ड्रॉ की है डी सी के पैरेलल, तो वो थर्ड वाली साइड को क्या करती है, बाइसेक्ट करती है। बाइसेक्ट करने का मतलब होगा जो भी हमारी ये वाली साइड है उसका मिड पॉइंट एफ हो जाता है। तो यहां पर लिखा जाएगा F is the mid point of, कौन सी वाली लाइन का मिड पॉइंट हो जाएगा ये, बी सी का मिड पॉइंट हो जाएगा। यहां पर हमें बी सी लिख देना है और इसका रीजन क्या लिखा जाएगा भाई, converse of mid point theorem, same reason यहां पर हमें लिख देना है। Converse of mid point theorem, इसका रीजन हमने यहां पर लिख दिया है। हमें शो क्या करना था कि F is the mid point of B C, ये आ गया है हमारा F is the mid point of B C. Question number four में हमने कर दिया है जो भी करने को कहा गया था। क्वेश्चन नंबर फोर कंप्लीट हुआ। क्वेश्चन नंबर फाइव करना है तो उसके लिए मूव करेंगे नेक्स्ट पेज पर। क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करते हैं। इसमें है in a parallelogram A B C D E and F are the mid point of side A B and C D respectively, show that line segment A F and E C trisect diagonal B D. हमारे पास एक पैरेललोग्राम है भाई ए बी सी डी, इस पैरेललोग्राम का एक डायगोनल यहां पर बी डी बना दिया गया है। इसके अलावा ए बी का मिड पॉइंट ई है और सी डी का मिड पॉइंट एफ है। हमें ये शो करना है कि जो भी हमारे ये ए एफ और सी ई हैं ये इस डायगोनल को ट्राइसेक्ट करते हैं। ट्राइसेक्ट मतलब होगा तीन इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, सिंपल सी बात होगी, ठीक है। यानी कि हमें क्या प्रूव करना है, क्या शो करना है, बी क्यू इक्वल्स टू में पी क्यू इक्वल्स टू में डी पी, इन तीनों साइड जिन पे मैंने सिंगल लाइन लगाई है इनको इक्वल शो करना है। तो सबसे पहले क्या किया जाए, हमें पता है कि हमारे पास क्या है भाई, ए बी सी डी क्या है, एक पैरेललोग्राम हमें दिया गया है। तो इस पैरेललोग्राम की जो अपोजिट साइड है ए बी और सी डी, ये क्या हो जाएंगी, एक दूसरे के इक्वल होंगी। तो इस तरह से लिखा जा सकता है कि भाई ए बी ये इक्वल हो जाएगी हमारी यहां पर डी सी के। अगर मैं इन दोनों साइड्स का हाफ कर दूं, आधा कर दूं, डी सी को थोड़ा सा जगह छोड़ के यहां पर मैं लिख लेता हूं, ठीक है। अगर मैं इन दोनों साइड्स का हाफ कर देता हूं, ए बी का भी और डी सी का भी, तो ए बी का हाफ यानी कि वन बाई टू हो जाएगा, डी सी का हाफ यहां पर वन बाई टू हो जाएगा। दोनों का मैंने हाफ कर दिया, यानी कि एक वन बाई टू से इन दोनों को मैंने मल्टीप्लाई कर दिया। ई यहां पर मिड पॉइंट है ए बी का, तो मैं इस तरह से क्या कह सकता हूं कि जो भी मेरा ए बी है इसका हाफ कितना हो जाएगा, इसका हाफ मेरा ए ई हो जाएगा, ठीक है। हाफ ऑफ ए बी ये हो जाएगा मेरा यहां पर ए ई। बिल्कुल इसी तरह से जो हाफ ऑफ डी सी है, आप देखो यहां पर ये है हमारा डी सी, इसका हाफ क्या ले सकता हूं मैं, एफ सी को ले सकता हूं, क्योंकि एफ क्या है, मिड पॉइंट है, तो ये इक्वल हो जाएगा हमारा यहां पर एफ सी के। अब एक सिंपल बात बताओ मुझे, जो भी हमारी अपोजिट साइड होती हैं भाई, ए बी और डी सी पैरेललोग्राम की अपोजिट साइड हैं, तो ये एक दूसरे के पैरेलल होंगी। ए ई और एफ सी भी क्या हो जाएंगी, एक दूसरे के पैरेलल हो जाएंगी। तो यहां पर मैं इस तरह से लिख सकता हूं ए ई ये हो जाएगी हमारी पैरेलल हमारी एफ सी लाइन के, ठीक है। अब यहां पर देखो ए ई और एफ सी एक दूसरे के इक्वल भी हैं और एक दूसरे के पैरेलल भी हैं, तो मैं यहां से क्या कह सकता हूं, देयरफॉर जो भी हमारा यहां पर फिगर बनता है ए ई सी एफ, ये क्या हो जाएगा हमारा एक पैरेललोग्राम हो जाता है। तो यहां पर मैं लिख दूंगा A E C F is a parallelogram, ठीक है। ये सिंपल चीज यहां से आपको समझ में आ गई है। अब इससे नेक्स्ट पॉइंट जो करने वाले हैं ना उसको ध्यान से समझना। अब मैं ट्राइएंगल ले लूंगा भाई, ट्राइएंगल ए बी पी को लेता हूं, मैंने ड्रॉ करके बता दिया है कौन सा मैं ट्राइएंगल ले रहा हूं। तो यहां पर मैं ले लेता हूं भाई, इन ट्राइएंगल कौन सा लिया है भाई मैंने, ए बी पी ट्राइएंगल मैंने लिया है। अब इस ए बी पी ट्राइएंगल को आपने ध्यान से देखना है। ए बी पी ट्राइएंगल है, इसकी फर्स्ट साइड का जो मिड पॉइंट है उससे लाइन ड्रॉ की जाती है हमारी, ठीक है, और किसके पैरेलल की जाती है भाई, ए पी के पैरेलल की जाती है। हमारा ये क्या है, ए ई सी एफ एक पैरेललोग्राम है ना, तो इसकी जो साइड है हमारी ई क्यू और ए पी ये एक दूसरे के पैरेलल होंगी।
ट्राइएंगल की साइड ये इस ट्राइएंगल की जो भी साइड है इसके मिड पॉइंट से लाइन ड्रॉ की जाती है दूसरी साइड के पैरेलल, तो वो क्या करती है, थर्ड साइड को बाइसेक्ट करती है। समझे? यहां से हम क्या कहेंगे, E is the mid point, इस तरह से हम लिखेंगे ऑफ जो भी हमारी E है, जो हमारा यहां पर E है वो किसका मिड पॉइंट है, ए बी का मिड पॉइंट है, ट्राइएंगल की साइड ए बी का। इसके साथ साथ हमारी यहां पर क्या होती है, ई क्यू और ए पी ये पैरेलल्स भी हैं, क्योंकि यहां पर देखो ए ई और एफ सी, मतलब हमारा जो यहां पर ए ई सी एफ ये एक पैरेललोग्राम हो गया है, तो इसकी अपोजिट साइड हमारी ई क्यू और ए पी ये एक दूसरे के पैरेलल भी हो जाएंगी। मैं इस तरह से लिख सकता हूं ई क्यू पैरेलल हो जाएगा यहां पर हमारा ए पी के। अगर यहां पर ट्राइएंगल की किसी भी एक साइड के मिड पॉइंट से ट्राइएंगल की दूसरी साइड के पैरेलल लाइन ड्रॉ की जाती है तो वो थर्ड साइड को बाइसेक्ट करती है। It means Q is the mid point of P B, ये मैं लिख सकता हूं ना, इसी चीज को यहां पर लिख देते हैं Q is the mid point. Mid point theorem और उसका कन्वर्स वाली थ्योरम, दोनों थ्योरम आपके लिए अलग से वीडियो मैंने बनाई है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, दोनों थ्योरम आपने कर लेनी है। रीजन हमने लिख दिया converse of mid point theorem. अगर बीपी का मिड पॉइंट हमारा Q है, देखो ये बीपी लाइन है, इसका मिड पॉइंट हमारा Q आता है, तो मैं क्या कंक्लूजन निकाल सकता हूं कि भाई BQ और PQ ये एक दूसरे के इक्वल हो जाएंगे। तो इस तरह से लिखा जा सकता है BQ इक्वल्स टू में PQ, ये हमने कंक्लूजन निकाल लिया है Q का मिड पॉइंट होने से, BP का मिड पॉइंट होने से, ठीक है, BP का मिड पॉइंट Q है तो BQ और PQ एक दूसरे के इक्वल हो जाएंगे। ये हमारी हो जाएगी यहां पर फर्स्ट इक्वेशन। बिल्कुल इसी तरह से अब मैं दूसरा ट्राइएंगल ले लेता हूं, देखो ये वाला ट्राइएंगल ले लेते हैं, DC जो भी हमारा यहां पर है Q, DCQ triangle मैंने लिया है, तो मैं उसके लिए लिख देता हूं इन ट्राइएंगल, कौन से वाला लिया है मैंने, DCQ वाला ट्राइएंगल लिया है। अब DCQ वाले ट्राइएंगल को आपने ध्यान देना है, DCQ में जो भी हमारी साइड यहां पर DC है इसका मिड पॉइंट है F, तो यहां पर यही लिखना होगा हमें F is the mid point of कौन सी वाली साइड का मिड पॉइंट है, ये CD का है, तो यहां पर आ जाएगा हमारे पास CD। हमने ट्राइएंगल कौन सा लिया है इस बात को आपने ध्यान में रखना है, ठीक है। इसकी साइड जो है CD, इसका मिड पॉइंट है हमारे पास F है। इसके अलावा जो हमारे पास AECF है, ये एक पैरेललोग्राम मैंने बता दिया था, तो यहां पर F से P पर जो लाइन हम ड्रॉ करते हैं और यहां पर CQ है, ये एक दूसरे के पैरेलल होंगी, तो यहां पर हम इस तरह से लिख देंगे FP पैरेलल हो जाएगा हमारा यहां पर CQ के। अब देखो थ्योरम जो है converse of B, converse of mid point theorem हमें क्या कहती है, ट्राइएंगल की किसी एक साइड के मिड पॉइंट से ट्राइएंगल की दूसरी साइड के पैरेलल जो भी हम लाइन ड्रॉ करते हैं वो थर्ड वाली साइड को बाइसेक्ट करती है। सिंपल सी थ्योरम हमें पता है ना, तो उसी से हम क्या कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि P is the mid point of D Q. इस तरह से मैं लिख सकता हूं P is the mid point of D Q line यहां पर हमारे पास आ जाएगी। जो हमारा यहां पर डी क्यू है इसका मिड पॉइंट हमारा P आ गया। रीजन हमें इसका देना होगा, रीजन जो यहां पर लिखा गया है वही आपको यहां पर लिख देना है। रीजन में converse of mid point theorem हमने लिख दिया। अब अगर इस P point जो है हमारा इस DQ का क्या है भाई, मिड पॉइंट है, तो मैं क्या कह सकता हूं कि भाई DP इक्वल्स टू में हमारा PQ हो जाएगा। इस तरह से मैं लिख सकता हूं DQ इक्वल्स टू में हो जाएगा हमारा यहां पर PQ। ये हो गई हमारी इक्वेशन नंबर सेकंड। अब हमें करना क्या था कि जो भी हमारी यहां पर जो लाइन है ना, ठीक है, ये हमारा डायगोनल है BD, जो भी हमारी ए एफ और ई सी वाली लाइन है इसे डायगोनल को वो ट्राइसेक्ट करती है, यानी कि DP, PQ और QB या फिर BQ इनको हमें इक्वल शो करना था। तो फर्स्ट वाली इक्वेशन और सेकंड वाली इक्वेशन से हम क्या कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि सबसे पहले हमारे पास आता है भाई BQ। फर्स्ट वाली इक्वेशन से देखो, फर्स्ट वाली इक्वेशन में हमारा BQ आ गया, उसके बाद हमारे पास ये इक्वल किसके है भाई, PQ के है, तो इक्वल्स टू में यहां पर हमने PQ लिख दिया, और जो हमारा PQ है सेकंड वाली इक्वेशन में वो DQ के इक्वल है। तो देखो PQ के इक्वल हम क्या कर सकते हैं भाई, यहां पर लिख सकते हैं DQ। ये हमने शो कर दिया है कि भाई BQ, PQ और DP ये एक दूसरे के इक्वल हैं। इट मीन्स हम ये कह सकते हैं therefore A F and E C trisect B D, ये तीनों हमारी इक्वल आ गई हैं। तो हम ये कहेंगे ए एफ और ई सी जो हमारी हैं वो बी डी जो डायगोनल है उसको बाइसेक्ट करती हैं। यही हमें शो करना था। क्वेश्चन नंबर फाइव कंप्लीट हुआ। लास्ट क्वेश्चन अभी बचा है, उसको करने के लिए मूव करेंगे नेक्स्ट पेज पर। एक्सरसाइज का लास्ट यानी कि क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारे सामने आ जाता है। इसमें कोई भी फिगर नहीं दिया गया है, खुद से ड्रॉ हमें करना होगा। सबसे पहले बात करता है triangle A B C right angled at C. हमें एक ट्राइएंगल बनाना होगा जिसमें राइट एंगल यानी कि 90 डिग्री का एंगल कहां पर होगा, सी पॉइंट पर होगा, और ट्राइएंगल का नाम रखना होगा हमें ए बी सी। तो सबसे पहले हमारे पास ये ए पॉइंट हो जाता है, उसके बाद ये बी पॉइंट हो जाता है, ये हमारा सी पॉइंट हो जाता है। सी पॉइंट पर हमारा 90 डिग्री का एंगल बनेगा, ये एंगल हमने बना लिया यहां पर 90 डिग्री का। क्वेश्चन को आगे समझते हैं। इसमें है a line through the mid point M of hypotenuse A B and parallel to B C intersect A C at D, show that. एक लाइन है, कहां से है वो लाइन, हाइपोटेनियस ए बी के एम मिड पॉइंट से। हाइपोटेनियस हमारी ए बी है, इसका मिड पॉइंट यहां पर मान लेते हैं ये एम पॉइंट हो जाता है। इस एम पॉइंट से हमारी लाइन है जो बी सी के पैरेलल है, तो यहां एम पॉइंट से मैं एक लाइन यहां पर इस तरह से ड्रॉ कर देता हूं, ठीक है। ये वाली जो लाइन है एम से जो मैंने ड्रॉ की है ये बी सी के पैरेलल है, और यही लाइन जो है वो ए सी को डी पॉइंट पर इंटरसेक्ट करती है। ये हमारा ए सी, ये हमारा पॉइंट हो जाएगा यहां पर D point. ठीक है, हमें करना क्या है वो समझते हैं। सबसे पहले पॉइंट में हमें यहां पर दिया गया है D is the mid point of A C। जो भी हमारी लाइन ए सी है इसका मिड पॉइंट डी है, ये हमें शो करना है। तो फर्स्ट वाले को ही सबसे पहले सोल्व किया जाएगा। मैं ट्राइएंगल लूंगा, इन ट्राइएंगल कौन से वाला ट्राइएंगल लिया जाएगा भाई, एक ही तो ट्राइएंगल है। मैं ए बी सी ट्राइएंगल को लूंगा। ए बी सी की जो भी मेरी यहां पर साइड है ए बी, इसका मिड पॉइंट है एम, यही चीज यहां पर मुझे लिखनी होगी, M is the mid point of A B. M A B का मिड पॉइंट है। साफ साफ ये हमें कहा गया है कि भाई M is the mid point of hypotenuse A B, ये हमें दिया गया है। इसका रीजन यहां पर आप लिख सकते हो, गिवन आप कह सकते हो इसको, ठीक है, रीजन इसका हमने यहां पर लिख दिया। इसके साथ साथ आप एक बात और देखो, एम पॉइंट से जो भी हमने लाइन ड्रॉ की है वो किसके, बी सी के पैरेलल है। ठीक है, यहां पर जो भी हमने लाइन ड्रॉ की है पैरेलल टू बी सी है, ये भी हमें दिया गया है। तो मैं इस तरह से कह सकता हूं कि एम डी ये पैरेलल हो जाएगी हमारी बी सी के। अगर हमारे किसी भी एक लाइन के मिड पॉइंट से दूसरी लाइन के पैरेलल जो भी ड्रॉ की जाती है तो वो थर्ड वाली साइड ए सी के मिड पॉइंट पर जाकर मिलती है, या फिर कह सकते हैं थर्ड वाली साइड को वो बाइसेक्ट करती है। तो यहां से मतलब सेकंड वाला पॉइंट जो है हमारा ये भी गिवन है, हमें इसका रीजन यहां पर लिख देना है। अब कंक्लूजन क्या निकलेगा, पहली वाली साइड के मिड पॉइंट से दूसरी वाली साइड के पैरेलल हमने लाइन ड्रॉ की तो वो थर्ड वाली साइड एसी को मिड पॉइंट बनेगी, या फिर कह सकते हैं उसको बाइसेक्ट वो करती है। यानी कि मैं कह सकता हूं D is the mid point of AC। जो भी हमारा डी पॉइंट है वो एसी का मिड पॉइंट हो जाएगा, और इसका रीजन हमें लिखना होगा कन्वर्स ऑफ बीपीटी। जो भी हमारा बीपीटी की कन्वर्स थ्योरम है वो रीजन यहां पर हमें चिपका देना है। बहुत सिंपल सी बात हमें प्रूव करना था, D is the mid point of AC, prove हमने यहां पर कर दिया है। फर्स्ट वाला पार्ट कंप्लीट हो गया। सेकंड वाले पार्ट की बात करते हैं, इसमें दिया गया है MD perpendicular to AC। हमारी जो एम डी है वो परपेंडिकुलर होगी एसी पर। परपेंडिकुलर ये साइन जो है, ये परपेंडिकुलर साइन कब लगता है, जब 90 डिग्री का एंगल बनना बनता है। तो अगर ये एंगल मान लो मेरा 90 डिग्री है, ठीक है, इस एंगल को मुझे 90 डिग्री शो करना होगा, तभी हम ये कह सकते हैं कि एमडी और एसी एक दूसरे के यहां पर परपेंडिकुलर होंगे। तो सेकंड वाले पार्ट को यहां पर सोल्व करते हैं भाई। सबसे पहले एक बात मुझे बताओ, जो भी मेरी डी एम और सी बी है या फिर बी सी है, ये एक दूसरे के पैरेलल है। मैं इस तरह से लिख सकता हूं एम डी पैरेलल है हमारी यहां पर बी सी के। जो भी हमारी ये पैरेलल लाइंस हैं, ठीक है, ये दोनों हमारी पैरेलल हो गई, तो ये हमारी क्या हो जाएगी भाई, ट्रांसवर्सल लाइन हो जाएंगी। ट्रांसवर्सल लाइन के जो भी हमारे इस तरफ बनने वाले, एक ही तरफ एक ही डायरेक्शन में बनने वाले एंगल्स हैं, वो एक दूसरे के इक्वल होते हैं। इसको हम कहेंगे एंगल सी, इसको मैं कह दूंगा एंगल डी, ठीक है। तो मैं इस तरह से बोल सकता हूं angle C इक्वल हो जाएगा हमारा यहाँ पर एंगल डी के। कौन से एंगल्स होते हैं ये? करस्पॉन्डिंग एंगल्स, रीजन में यहाँ पर हमें लिख देना है। पैरेलल लाइंस पर जो भी हमारे करस्पॉन्डिंग एंगल्स हैं वो एक दूसरे के इक्वल होते हैं। अगर एंगल सी हमारा यहाँ पर 90 डिग्री का है तो एंगल डी भी हमारा क्या हो जाएगा भाई, 90 डिग्री का हो जाएगा। मैं इस तरह से लिख सकता हूं एंगल डी इक्वल्स टू में हो जाएगा मेरा 90 डिग्री का। अगर एंगल डी यहां पर 90 डिग्री का आ गया है तो यहां से क्या कंक्लूजन निकाला जा सकता है, देयरफॉर जो हमारी लाइन है एम डी वो परपेंडिकुलर हो जाएगी ए सी पर, परपेंडिकुलर 90 डिग्री का एंगल बनाती है। तो डी एम हमारी जो भी एम डी है या फिर डी एम डी या फिर डी एम कह सकते हैं हम इसको, ये हमारी परपेंडिकुलर हो जाएगी क्योंकि 90 डिग्री का एंगल बनता है। सेकंड वाला पार्ट भी कंप्लीट हो गया। अभी हमारा थर्ड वाला पार्ट बचा है भाई। थर्ड वाले पार्ट के लिए हमारे पास जगह नहीं है। थर्ड वाले पार्ट को सोल्व करने के लिए मूव करेंगे नेक्स्ट पेज पर। थर्ड वाले पार्ट को सोल्व करते हैं। थर्ड वाले पार्ट में हमें क्या करना है, C M equals to M A equals to में हाफ ऑफ ए बी हमें करना है। अब देखो सी एम कौन सी हमारी साइड होगी, ये वाली, तो हमें सी से एम को ज्वाइन करना पड़ेगा। एक सीधी लाइन में सी से एम को मैं जोड़ देता हूं। अब यहां पर हमारे पास दो ट्राइएंगल्स को हमें देखना है, कौन कौन से भाई, ए एम डी वाला ट्राइएंगल ले लेता हूं, उसके बाद मैं सी एम डी वाला ट्राइएंगल ले लेता हूं। तो मेरे पास यहां पर आ जाएगा इन ट्राइएंगल, पहले वाला मैंने कौन सा कहा था, A M D triangle, and दूसरे वाला कौन सा ट्राइएंगल मैंने कहा था, सी एम डी ट्राइएंगल मैंने कहा था। ठीक है, बहुत सिंपल चीज हो गई है हमारी। यहां पर इन दोनों ट्राइएंगल्स को अगर हम कॉन्ग्रुएंट कर देते हैं तो सी एम और एम ए एक दूसरे के इक्वल हो जाएंगे सीपीसीटी रूल का यूज करके। आसान है ना। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले इन दोनों ट्राइएंगल्स ए एम डी को और जो भी हमारा यहां पर सी एम डी है इनको क्या करना है, हमें कॉन्ग्रुएंट करना है। सबसे पहले यहां पर जो हमारी लाइन है ए डी और ये वाली लाइन है हमारी सी डी, ये एक दूसरे के इक्वल हो जाएगी। तो मैं इस तरह से लिख सकता हूं भाई ए डी इक्वल हो जाएगी हमारी सी डी के। रीजन क्या होगा, यहां पर रीजन हो जाएगा D is the mid point of A C, D mid point है, ये रीजन हमें लिख देना है, D is mid point of A C. D अगर ए सी का मिड पॉइंट है तो हमारी जो भी साइड है वो बाइसेक्ट होगी, यानी कि ए डी और सी डी ये एक दूसरे के इक्वल हो जाएगी। इसके बाद सेकंड पॉइंट यहां पर देखो, जो भी हमारा यहां पर एंगल बनता है, इस तरफ हमारा 90 डिग्री का एंगल बना है तो भाई इस तरफ भी हमारा 90 डिग्री का एंगल बनेगा। अगर मैं इसको इस तरह से बोलूं ए डी एम और सी डी एम, ये जो हमारे एंगल्स हैं, एंगल कौन सा भाई, ए डी एम ये इक्वल हो जाएगा एंगल सी डी एम के। क्यों होगा? क्योंकि दोनों के दोनों क्या है भाई, बोथ 90 डिग्री हैं, दोनों 90 डिग्री के होंगे। या फिर हम इस तरह से भी कह सकते हैं कि एम डी हमारा ए सी पर परपेंडिकुलर है, जो हम सेकंड वाले पार्ट में प्रूव कर चुके हैं। तो दोनों तरफ परपेंडिकुलर हमेशा दोनों तरफ 90 डिग्री का एंगल बनाता है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट समझो, जो भी हमारा यहां पर इधर वाला ट्राइएंगल हो या फिर इधर वाला ट्राइएंगल हो, दोनों में हमारी साइड एम डी आती है, इधर वाले ट्राइएंगल में भी और इधर वाले ट्राइएंगल में भी। तो मैं इस तरह से लिख सकता हूं एम डी इक्वल्स टू में हो जाएगा यहां पर हमारा एम डी, ये दोनों में आती है। तो रीजन में आपको पता होना चाहिए, हम लिखेंगे यहां पर रीजन में कॉमन तीन पॉइंट्स हमें यहां पर मिल गए हैं। तो मैं ये कह सकता हूं कि जो भी मेरा ट्राइएंगल है ए एम डी और दूसरे वाला जो ट्राइएंगल है कौन सा भाई, सी एम डी, वो एक दूसरे के हो जाते हैं कॉन्ग्रुएंट। कौन से रूल से हुए हैं? साइड एंगल साइड वाले रूल का यहां पर यूज किया गया है। तो रीजन में आ जाएगा side angle side congruency rule है। अब इसमें देखो मेरे पास क्या क्या है भाई, मेरे पास जो भी साइड है यहां पर है ए, जो भी ए एम डी वाला ट्राइएंगल है और सी एम डी वाला ट्राइएंगल है, इनकी साइड कौन कौन सी भाई, सी एम इसकी साइड हो जाएगी ट्राइएंगल की और ए एम इस वाले ट्राइएंगल की साइड हो जाएगी। ये दोनों क्या हो जाएंगी, एक दूसरे के इक्वल हो जाएंगी। मैं इस तरह से लिख सकता हूं सी एम इक्वल्स टू में एम ए हमारी साइड यहां पर हो जाएंगी। ये कैसे होंगी भाई, ये हो जाएंगी हमारी C P C T rule का यूज करके। जो ट्राइएंगल्स हमारे यहां पर क्या हैं, कॉन्ग्रुएंट हैं, उन्हीं की करस्पॉन्डिंग साइड से एक दूसरे के इक्वल होती हैं। ये हमारी हो जाएगी यहां पर गाइज फर्स्ट इक्वेशन। अब एक इक्वेशन और यहां से समझो, एक देखो यहां पर हमारी लाइन पूरी ए बी है, ठीक है, और एम मिड पॉइंट है। तो मैं क्या कह सकता हूं कि जो एम ए है वो इस पूरी लाइन का आधा है, ठीक है। मैं इस तरह से लिख सकता हूं ना, एम ए इक्वल हो जाएगा यहां पर मेरा, मुझे एम ए लिखना है तो ये इक्वल हो जाएगा हाफ ऑफ ए बी। क्यों होगा, इसका रीजन यहां पर हमें लिखना होगा। रीजन में आ जाएगा M is mid point of A B. अगर ए बी का मिड पॉइंट हमारा एम है तो ए बी का आधा हमारा एम ए, ए बी का आधा हमारी ये वाली लाइन एम ए हो जाएगी। ये इसको कहेंगे हम इक्वेशन नंबर सेकंड। अब जो भी हमारी यहां पर इक्वेशंस निकल कर आई हैं उनसे हम क्या कंक्लूजन निकाल सकते हैं। देखो C M equals to M A, first वाली से हम ये कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि भाई सी एम इक्वल्स टू हो जाता है हमारा एम ए के, और एम ए किसके इक्वल है, हाफ ऑफ ए बी। यहां पर भी हमारा एम ए लिखा गया है तो मैं इसके इक्वल में यहां पर इस तरह से लिख सकता हूं हाफ ऑफ ए बी। क्या हमें थर्ड वाले पार्ट में यही करना था, C M equals to M A equals to में half of A B. Question number six का थर्ड वाला पार्ट भी हमने यहां पर कर दिया है शो, या फिर कह सकते हैं हमने कर दिया है प्रूव कि सी एम एम ए और हाफ ऑफ ए बी एक दूसरे के इक्वल हैं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स कंप्लीट हुआ, exercise 8.2 भी हमारी कंप्लीट हो जाती है इसी क्वेश्चन नंबर सिक्स के थर्ड वाले पार्ट के साथ।
उम्मीद करता हूं जो भी एक्सरसाइज में क्वेश्चंस कराए गए हैं सभी के सभी क्वेश्चन आपको समझ आ गए होंगे। अगर आ गए हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना है। आपकी क्लास में जो साथी पढ़ते हैं आपके साथ, जो भी क्लासमेट्स हैं उनके साथ वीडियो को शेयर जरूर कर देना है। और जो भी नए स्टूडेंट्स आते हैं MKR Class 9th को सब्सक्राइब कर लेना है। class 9th की, मैथ की, साइंस की या अदर सब्जेक्ट्स की जो भी वीडियोज हैं इसी तरह से चैनल पर आती रहेंगी। इसके अलावा जो भी हमारा चैप्टर नंबर 8 है इसके इंट्रोडक्शन वाली वीडियो exercise 8.1 और 8.2 सभी वीडियोस बना दी गई हैं। सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और फर्स्ट कमेंट में दिए गए हैं। तीनों पार्ट्स को देख लेना है और जल्दी से चैप्टर अपना कंप्लीट कर लेना है। तो इस वीडियो में इतना ही। मैं मिलूंगा आपको इसी तरह की नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में, या फिर कोई मैसेज है आपका तो इंस्टा पे डीएम मुझे कर देना है।